अपनों के खिलाफ खड़े होने के लिए भी जिगरा चाहिए। ऐसा जिगरा वरुण गांधी के पास है, तभी तो कांग्रेस में जो उनके अपने हैं, उनके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के साथ लंबे समय से वरुण गांधी खड़े हैं। वरुण गांधी कहते हैं कि जिस दिन भारतीय जनता पार्टी छोड़ूँगा, राजनीति में मेरा आखिरी दिन होगा, लेकिन क्या करे? वरुण गांधी की कही हुई बात पत्थर की लकीर तो हर वक्त साबित नहीं हो सकती। जब भारतीय जनता पार्टी में वरुण को वो पद नहीं दिया जाएगा, जब भारतीय जनता पार्टी में वरुण की उम्मीदें पूरी नहीं होंगी, तो आखिर में कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़ना वरुण गांधी के पास आखिरी विकल्प बनकर सामने आएगा और वरुण गांधी को वही करना पड़ेगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। लोकसभा चुनाव 2019 में बीजेपी को जीत भले ही मिल गई हो, लेकिन पार्टी से जुड़ रहे विवाद अब भी बढ़ते जा रहे हैं और विवाद है वरुण गांधी के पार्टी छोड़ देने का। लोकसभा चुनाव 2019 का वो यहां पर दौर याद कीजिए जब वरुण गांधी एक के बाद एक पार्टी को लेकर प्रचार कर रहे थे, पार्टी को लेकर का, काफी तरह की सकारात्मक बातें कह रहे थे, पार्टी की यहां पर नीतियों को जनता के बीच मजबूती के साथ पेश कर रहे थे। उम्मीद थी वरुण गांधी को कि इस बार उन्हें कोई ना कोई मंत्रिमंडल में मंत्रालय दिया जाएगा, लेकिन वरुण गांधी के साथ जो भारतीय जनता पार्टी ने किया उसे धोखा ही तो कहेंगे। अब लोकसभा चुनाव 2014 का दौर याद कीजिए जब वरुण गांधी जीते थे सुल्तानपुर से, लेकिन उन्हें कोई मंत्री पद नहीं दिया गया। वरुण गांधी के बगावत वाले तेवर दिखाई पड़ रहे थे, अपनी ही पार्टी की योजनाओं पर वरुण गांधी सवाल उठा रहे थे और वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे, इस खबर ने जोर पकड़ना शुरू कर दिया था। ये लोकसभा चुनाव 2014 की बात है। अब 14 से 19 पर आइए। 19 के लोकसभा चुनाव जीत जाने के बाद भारतीय जनता पार्टी के कैबिनेट का गठन हो चुका है। कैबिनेट में किस किस को कौन सा मंत्रालय दिया जाएगा इसकी घोषणा हो चुकी है। वरुण गांधी की झोली खाली है। अब वरुण गांधी क्या करेंगे? वरुण गांधी कांग्रेस पार्टी में शामिल हो सकते हैं, ऐसे कयास लगने शुरू हो गए हैं। बीजेपी के धोखे से वरुण की नाराजगी उन्हें कांग्रेस पार्टी के साथ जोड़कर चली जाएगी, इस तरह की खबरें आनी शुरू हो गई हैं, क्योंकि वरुण गांधी के यहां पर रिश्ते चचेरी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ काफी ज्यादा मधुर हैं और अब इन रिश्तों को एक मौका देते हुए वरुण गांधी अपने राजनीतिक भविष्य के बारे में सोचकर शामिल हो सकते हैं कांग्रेस पार्टी में। ऐसे भी कांग्रेस पार्टी को जनता के बीच अपनी नींव मजबूत करने के लिए कुछ बेहतरीन चेहरों की जरूरत है, पार्टी विकल्प तलाश रही है और इन सब के बीच वरुण गांधी के पास कांग्रेस से अच्छा विकल्प नहीं है और कांग्रेस पार्टी को जनता के बीच अपनी नींव मजबूत करने के लिए वरुण गांधी से अच्छा विकल्प शायद ही मिलेगा, जिसके पीछे की दो वजह हैं। पहला तो वरुण के नाम के पीछे लगा गांधी और दूसरा वरुण गांधी जो भारतीय जनता पार्टी में लंबे वक्त से शामिल हैं, ऐसे में अगर बीजेपी से बागी होकर कांग्रेस में शामिल होते हैं वरुण गांधी तो जनता के बीच कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को लेकर सवाल उठने शुरू हो जाएंगे। सवाल उठने लाजमी भी हैं और जाहिर सी बात है अगर कांग्रेस में शामिल होंगे वरुण गांधी तो बीजेपी को लेकर तमाम तरह के जहर भी उगलेंगे। फिलहाल के लिए आपको बता दें, कोई आधिकारिक घोषणा इन सब पर नहीं की गई है। वरुण गांधी अब तक खामोश हैं। जीत के बाद पीलीभीत के दौरे पर गए, वहां जाकर कहा कि पीलीभीत जो है वो मेरा है, मैं पीलीभीत के विकास को अपना सबसे बड़ा मुद्दा बनाऊंगा। लेकिन अब पीलीभीत के विकास से हटकर वरुण गांधी को अपने ही विकास पर सोचना पड़ेगा कि आखिर भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़कर उन्हें मिला क्या। दो बार लगातार वो जीते हैं, दोनों ही बार अगर मंत्रालय की बात आए, मंत्री पद की बात आए तो वरुण गांधी की झोली खाली है। तो भारतीय जनता पार्टी के साथ अपनी ईमानदारी दिखाकर वरुण गांधी को क्या मिला, ये सवाल फिलहाल उठ रहा है। और जब कुछ नहीं मिला तो कांग्रेस में शामिल क्यों नहीं हो जाते? जनता ये गुहार लगा रही है, जनता ये सवाल पूछ रही है। देखना होगा क्या इन सवालों का जवाब वरुण गांधी देते हैं या बिना जवाब दिए ही कांग्रेस से जुड़ जाते हैं, क्योंकि राजनीति के अखाड़े में असंभव कुछ नहीं है। फिलहाल के लिए खास प्रोग्राम में इतना ही। वरुण गांधी कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं, क्या उन्हें होना चाहिए? इस मुद्दे पर आपकी राय क्या है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।